नमस्कार ब्रेंक्योस्टोमा के फीजियो लॉजिकल सिस्टम्स के श्रंखला में आगे बढ़ते वे बात करते हैं रैस्पिरेटरी सिस्टम या श्वशन तन्त्र की ब्रिंक्यो स्टोमा के पास विशिष्ट प्रकार के श्वशन अंग या रेस्पिरेटरी ओर्नर्स जो होते हैं उनका अभाव होता है उनका विकास यहां पर नहीं हुआवा होता है ब्रिंक्यो स्टोमा की फेरिंजियल वॉल जो है उस वो highly vascular होती है समभानित होती है और जलकी धारा जो फेरिंजियल cavity में प्रवेश करती है उसके साथ गुलित oxygen जो होती है उसको यहां पर ग्रहन कर लिया जाता है और carbon dioxide जो है उसे बाहर बेश दिया जाता है तो इस तरीके से फेरिंजियल वॉल में मिलने वाले gilk left या gil slips जो होते हैं वो संभवत है श्वशन क्रिया को संपादित करते हैं ब्रिंक्यो स्टोमा के पास कोई भी श्वशन बढ़नक यहां पर blood में उपस्तित नहीं होता है कुछ साइंटिस्ट का यह भी मानना है कि गैसों का आदान प्रदान का जो कारे है वो ब्रिंक्यो स्टोमा की बॉड़ी में मिलने वाले जो fins होते हैं जो metaflural force होते हैं और जो atl wall होती है उसके द्वारा संपादित किया जाता है तो इस प्रकार से श्वशन तंत्र के लिए कोई विशिश टंग का अभाव ब्रिंक्यो स्टोमा के श्वशन तंत्र को बहुत ही simple way में present करता है अगला सिस्टम जो आज हम यहां discuss करना चाहते हैं वो है हड्मान्या के समान ही ब्रिंक्यो स्टोमा में मिलने वाला ब्रिंक्यो स्टोमा का उत्सर्जन तंत्र या एस्क्रीटरी सिस्टम अधिकाश कॉडेट्स जो होते हैं वहां पर मिलने वाले जो उत्सर्जी अंग होते हैं मीजोडर्मल किड्मीज जो हैं अधिकाश कॉडेट्स में पाई जाती हैं लेकिन ब्रेंक्योस्टोमा में मिलने वाले उठरजी अंग जो होते हैं वो पूनतिया भिन प्रकार के होते हैं यहां पर ब्रेंक्योस्टोमा में मिलने वाले जो नेफरीडियास हैं उनका विकास जो होता है वो एक्टोडर्म स्तर के द्वारा होता है और मीजोडर्मल स्तर के प्रवर्वर्थी और प्रवर्थी जो होती है यह फाइलम एनीलिडा में मिलने वाले जो फ्लेटबर्म्स या पॉलिट रिजेंबल करती है वहां मिलने वाले प्रोटनेफरी डिया और इंडेफरी डियास जो होते हैं वो संदर्चात्मक द्रष्टी से समानता रखते हैं और ये समानता जो है वो एक समानांता विकास, स्पैर्लल इविलिशन की टेंडेंसी को रिप्रेजेंट करती है, तो अब बात करते हैं ब्रेक्योस्टोमा के उत्सरजी अहुकी, ब्रेक्वेस्तोमा का जो excretty system है इसका निर्माण करने वाले मेन जो structures होते हैं उन्हें proto-nephorylia या आदिव रकक कहां जाता है simple type के होते हैं, closed होते हैं, ciliated होते हैं, sack like structure होता है और इसमें ectrodermal tubules present होते हैं 90 to 100 pairs of tubules जो होते हैं वो यहाँ पर present होते हैं और यह structure जो है proton ephridia का, यह pharyngeal wall के उपर dorsal lateral surface पर present होता है यहाँ मिलने वाले जो proton ephridias हैं, जिनकी संख्या 90 से 100 चोड़ी होती है उन में से अगर एक individual proton ephridium का, हम structure यहाँ पर देखना चाहें तो यह proton ephridium जो यहाँ पर present होता है, यह basically L shape का दिखाई देता है या comma shape का दिखाई देता है, दो भुजाएं या दो limbs यहाँ पर present होती है अपर पार्ट में मिलने वाली small upper posterior horizontal limb होती है शैतिज भुजा होती है और इसके साथ-साथ-lumby lower vertical limb present होती है vertical limb यहाँ पर जो present होती है, यह primary gill bars में मिलने वाली जो silomy canals होती है वहाँ पर जाकर के समाफ होती है horizontal limb यहाँ पर जो present होती है, यह है, atrium में जाकर के खुलती है और वहाँ पर एक छोटा सा seriated aperture यहाँ पर nephridia के पास present होता है जिसे nephridio pore कहा जाता है इस जित्र की सहायता से nephridias जो है, यह atrium cavity में जाकर के खुलते है यहाँ पर nephridium की जो dorsal और anterior surface होती है उस पर बहुत सारी छोटी छोटी शाखाईं branches present होती है यह branches यहाँ पर जो present होती है, इन branches के उपर विशेश प्रकार की कोशिकाओं के समू अपस्तित होती है, कोशिकाओं के गुल्दस्ते की तरह लगेवे गुच्छे अपस्तित होती है और यह cells यहाँ पर जो present होती है, इन cells को flame cells, जवाला कोशिकाओं या solenocyte कहाँ जाता है तो इस तरीके से एक individual nephridium के पास लगबग 500 की संख्या में solenocyte present होती है हर solenocyte cell यहाँ पर जो है, इसकी लंबाई लगबग 50 new होती है और इसके structure को अगर हम देखें, एक solenocyte या flame cell की सरंचना को देखें तो यहाँ पर एक rounded nucleated cell body होती है, उसके साथ जुड़ावा एक लंबा, खोखला, टिब्यूल या stock present होता है और यह सारे stock जो होते हैं, वो nephredial branch के अंदर जाकर के खुलते हैं इसके साथ साथ, basal body of cells से एक phlegelum जो होता है, वो phlegelum भी प्रतेख जवाला कोशिका के पास उपस्तित होता है nephredia यहाँ पर जो present है, यह हुआ इनका सरंचना प्रतियक nephredia यहाँ पर जो है, वो blood vessels के साथ, इनकी supply जो होती है, प्रचुर मातरा में होती है solenocytes जो होती है, वो silomic fluid में जाकर के projected होती है excretion या oxygen की प्रक्रिया जो होती है, सामानने, विसरण या simple diffusion के process के तरू होती है nitrogenous waste products जो होती है, उनको extract करने का काम, उनको छांटने का काम जो होता है वो solenocyte या जवाला कोशिकाओं के द्वारा संपादित किया जाता है और जो nitrogenous waste होता है, उसको nephredio4 की सहता से एत्रियम में भेज दिया जाता है और एत्रियोपोर की साहता से बाहर जाने वाली जल की धारा के साथ उसरजी पदार्थ बाहर निकाल दिये जाते हैं इस तरीके से जैसा कि पहले बताया जासुका है, presence of protonephridia, amphioxis में जो मिलते हैं यह बहुत peculiar feature है, किसी भी unaccorded angentoo के अंदर इस प्रकार की सरचनाएं नहीं पाई जाती हैं तो यह angentoo का मुख्य उत्सरजी अंग होता है इसके साथ साथ जब हमने पाचनतंत्र पढ़ा था, पाचनतंत्र के अंदर animal की बकल cavity या vestibule में मिलने वाला जो चक्रिय अंग वील ओर्गन होता है, उसकी सबसे उपर वाले बुजा, हैस्चेक ग्रूव या हैस्चेक पिट बनाती है उस हैस्चेक पिट वाले भाग में भी ऐसा माना जाता है, कि आंशिक रोप से उस सरजन का कार्य यहां पर किया जाता है और इसी लिए हैस्चेक पिट वाला जो स्टक्चर है, इसको हैस्चेक नेफरीडियम के नाम से भी जाना जाता है इन सरचनाओं के अतिरिक एक ब्राउन फरनल्स भी ब्रेंक्योस्टोमा की बॉड़ी में प्रेजेंट होती हैं यह posterior end of pharynx में मिलने वाली एक चोड़ी फरनल सेकलाइक स्टक्चर्स प्रेजेंट होते हैं ऐसा माना जाता है कि यह जो स्टक्चर्स यहां पर प्रेजेंट होते हैं यह भी आशिक रूप से उसरजन के कारे को संपादि करते हैं हलंकी कुछ वैज्यानिकों ने इन्हें receptor organ या समेधी अंग का नाम भी दिया है एक्ट्रियम केविटी का जो आधार भाग होता है फ्लोर वाला पोर्शन होता है वहां पर भी छोटे छोटे सेंसरी पैपिलास प्रेजेंट होते हैं जिने रिनल पैपिला कहा जाता है गुरूप ऑफ सेल्स प्रेजेंट अन दा फ्लोर व अट्रियल केविटी संभवते यह भी उत्सरजन का कारे करते हैं तो यह छोटे छोटे अंग जो हैं उत्सरजन कारे को संपादित करने में मदद करते हैं मुख्य उत्सरजी अंग के रूप में हमें प्रोटो नेफरीडिया की संचना और कारे को याद रखना है तो यह था ब्रेंट्यो स्टोमा का एक्स्प्रिटी सिस्टम इसी शरंखला में हम आगे पढ़ेंगे अन्या फिजियोलोजिकल सिस्टम के बारे में धन्यवाद झाल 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 झाल